Hey guys welcome back to my channel आज हम बात करने वाले हैं aperture के बारे में मैं आपको बताऊं aperture photography में बहुत important role रोल है aperture का इसे अगर आप अच्छे से समझ देते हैं तो आप एक बहुत अच्छा photographer बन सकते हैं इसकी practice करने से aperture के बारे में like एक myth है कि ये camera के अंदर होता है बड़ ऐसा नहीं है मैंने पहले भी बताया है कि aperture lens में है तो मैं आपको दिखाता हूँ lens में ये है कहां कर अब देखेंगे ये lens का आपको proper closing और opening दिखेगा इस closing और opening को ही aperture बोला जाता है इन photography aperture को f point में define किया जाता है like f 1.2, f 1.8, f 2.8, f 4, f 5 aperture के main दो work है like एक तो amount of light को camera में enter करने से control करना दूसरा आपको depth of field देना अब ये amount of light को कैसे control करता है जब आपका aperture 1.2, f 1.2 पर या f 2.8 पर बतलो small number पर होता है तो आपका aperture काफी wide open होता है जिससे large amount of light enter करती है camera के अंदर और यही जब आपका aperture big number like f 7, f 9, f 11, f 22 पर होता है तो कम amount of light enter करती है आपके camera के अंदर जिससे कि मतलब अब proper use अगर करें aperture का तो amount of light को totally control कर सकते हैं आपने image के ऊपर आने से as a example मैं आप light control करके दिखाऊंगा aperture की help से तो यह अभी मेरा aperture value है f 1.4 तो अभी हम इसको increase कर रहे हैं तो अब देखेंगे कि amount of light इसमें कम होती जा रही है अभी aperture हो गया मेरा f 3.2 पर f 5 f 7 f 9 f 13 f 14 f 16 तो इसी तरह आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे मैंने f number को increase किया मेरा aperture narrow होता गया जब f 16 पर मैं आया हो मेरी image dark हो गई है इसका मतलब मेरा aperture अभी काफी narrow open हो रहा है इसी तरह जब मैं aperture को decrease करूंगा और small number की तरफ जाओंगा तो मेरा aperture धीरे धीरे wide open होता जाएगा जैसे कि आप देख रहे हैं f 14, f 13, 11, 8, 5 और again 1.4 पर मैं आ जाता हूं तो इस तरह आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे मैंने decrease किया मेरा aperture wide open होता गया और मेरे image के इंदर light फिलो गया इसी तरह जब हम small number से big number की तरह गए तो यह wide से narrow होता गया जिसे कि amount of light कम होती गया इसी तरह aperture की help से आप अपनी image में कितना light चाहिए आपको वह control कर सकते हैं अब हम बात करें depth of field की तो depth of field क्या है यह मैं आपको अपनी next video में proper detail में समझाऊँगा for the time मैं आपको बताओं कि depth of field जैसे कि आपका यह subject है तो आपको कितना portion आपको focus में मिल रहा है यह अगर आपने यहां पे focus किया है तो इसके आगे का और पीछे का portion कितना focus में है इसे हम depth of field कहते हैं as a example अगर मैं आपको बताओं अभी मैंने रखा हुआ है aperture 1.4 और जो मेरा depth of field है वो काफी कम मैं मतलब जो ए focus का area है वो काफी कम है अब पीछे जो blur part है वो totally blurred है मतलब इसे यहां पे हमें f point small number पर कम depth of field में रहा है इसी तरह मैंने अभी aperture जो रखा है वो रखा है f point f 7.1 पर और जो मेरा focus जो subject है वो काफी focus में है totally मेरा subject focus में है और जो पीछे का area है वो भी उसकी blurness कम हो गई है और वो काफी area focus में आ रहा है तो यहां पे हमें depth of field काफी मिल रही है तो इससे हमें पता लगता है कि जब आपका f number कम होगा small होगा तो depth of field आपको कम मिलेगी और big number पे आपको depth of field ज्यादा मिलेगी इसी तरह आप देख रहे है कि depth of field को मैंने कैसे control किया है बर्चों से तो अगर आपको अपने field में अच्छी depth चाहिए आपको चाहिए कि proper आपका subject आपको deep depth चाहिए आपको पूरा subject focus में चाहिए तो आप big number of f point यूज़ करेंगे like f 14, f 22 और इसी तरह जब आप portrait शूट कर रहे हैं तो आपको depth of field कम चाहिए होती है आपको subject पे आपका चेहरा focus में चाहिए और बाकी चीज़े blood चाहिए तो आप उसके लिए small number like f 1.2, 2.8 यूज़ कर सकते हैं अगर इस video को लेके आपके मन में कोई भी doubt है तो आप comment के जगे मुझसे पूछ सकते हैं मैं कोशिश करूँगा कि आपको अच्छे से explain कर सको अगर आपको इस video अच्छी लगी तो इसे like करना और share करना ना बोले हम मिलते हैं अपनी next video में तब तक आप practice करते रहे और तब तक के लिए bye bye take care thank you